मद्यप्रदेश की सीम शिवरा सिंग चोहान की तीसरी कोरोना रिपोर्ट नेगटिव आने के बाद उन्हें अस्पताल से छुट्टी दे दी गए गोपाल के चुराई अस्पताल में सीम को डिस्चार्ज कर दिया गया लेकिन डॉक्ट्रों ने घर पर खुद को अलग रखने और साथ दिनों के लिए अपने स्वास्त की निगरानी करने की सलाह दी है हॉस्पिटल से सीम शिवरा सिंग चोहान ने ट्वीट कर लिखा कि कोविड नाइंटीन से डरे नहीं मानसिक रूप से दबाव ना आए आत्मे विश्वास के साथ मुकाबला करे तो सहर्ज से ही इससे जीत जाएंगे इसके साथ ही सीम ने ये वीडियो भी शेयर किया है मानसिक कुप से भी अपने आपको दबाव में ना रखें आनंद से इस बीमारी का मुकाबला करें अगर प्रसंदता से इस बीमारी का मुकाबला करते तो सहर्जी बीमारी से बाहर निकल के आ जाते हैं और दूसरी अपील ये है मेरी मेरे प्रदेश बासियो मैं बिनम्र प्रार्शना करता हूँ बीमारी होने से बहता रहे कि हम बीमारी होने ही ना दें और ये किया जा सकता है, सारी दुनिया जानती नक्सिती बता रहा हैं, हमारे मानी प्रधान मुंत्री जी बार बार बताते हैं नमबर एक चेहरे पर मास्क लगा कर रखें ये फेस कमर जरूरी है नमबर दो, एक दूसरे के बीच में 6 पिट की दूरी रखें अगर आप दूर है तो संक्रमिस से भी मिल लिया तो ये बाइड़ास आपको अपनी ज्रफ्ट मेले नहीं सकता और नमबर तीन बारवार साबन से अपने हाथ धोते रहे सेनी टाइजर से हाथ साफ करते रहे हम लापरवाही करते हैं तो दिक्कत में आते हैं हमने भी लापरवाही मिलने वाले आए समस्ताय लेके आए मैंने परेज नहीं किया मैं तो मामा हूँ तो गई कैसे दे मामा जरा फोटू खिचवा ले इसके साथ CM ने हॉस्पिटर्स और डॉक्टर्स का धनिवाद किया और डॉक्टर्स को भगवान का रूप बताया बता दे 25 जुलाई को शिवरा सिंग चोहान कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे जिसके बाद उन्हें अस्पिताल में भरती कराए गया था जुस्दिस